दोस्तो आज मैं आपके पास एक ऐसी स्टोरी लेकर आये हूँ जो बहुत ही हर्ट टचिंग है या यू कह सकते हैं कि वो स्टोरी आपके दिलों को छूलेगी एक कसाई रहता था जिसका नाम तो सदना वो मास बेच कर अपना जीवन यापन करता था लेकिन था भहुते बंदार वो भगवान के नाम कृतन में मस तरहता था मतलब कोई भी कारे करता था चाह मास काड़ता हो बेचता हो हमेशा वो भगवान का नाम गुनगुनाते रहता था एक दिन इसी तरह गुनगुनाते हुए अपने धुन में कहीं चला जा रहा था अचानक उसके पैर से कोई पथर टकराया वो रुग गया उसने देखा कि उसका पैर एक काले रंग के पथर से टकरा गया उसने उस पथर को उठा लिया और जेम में रख लिया यह सोच करकर कि यह मास को तोलने के काम आएगा क्योंकि जिसका जो बैपार होता है उसी में वो दिमाग लगाता है वापस आकर वो पत्थर मास के वजन को तोलने के काम में लगाया कुछी दिनों में उसने समझ लिया कि अब पत्थर कोई सधारण नहीं है जितना वजन उसको तोलना होता था पत्थर उतने वजन का ही हो जाता था धीरे धीरे ये बात चारों तरफ फैलने लगे सद्रा कसाई के पास वजन कराने वाले लोग आने लगे वह जितना चाहता पत्थर उतना ही तोल देता किसी को एक किलो मास देना होता तो तराजूं में वह पत्थर को एक तरफ डानने पर दूसरी और एक किलो का ही मास तुलता था अगर किसी को दो किलो चाहिए तो अब पत्थर दो किलो के भार जितना ही बारी हो जाता था अब यह बात चारों तरफ फैलने लगी लोग मास खरीजने से जादा उसके पत्थर को देखने के लिए आने लगे अब धीरे धीरे वहाँ पे भीड जुटने लगा उसकी इस बात की ख्याती चारों तरफ फैलने लगी देखते देखते यह बात एक सादू के पास पहुँची सादू यह सुनकर चकित हो गया वो उसको देखना चाहता था कि आखिर उस पत्थर में है क्या लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि सादू जो है मास मदिरा से दूर रहते हैं तो सादू को ये जानकर कि वो मास बेचता है, वहाँ जाने के लिए वो कत्राने लगे। लेकिन सादू की उस्कता बढ़ती गई और वो सादू अपने को रोक नहीं सके और उस कसाई के दुकान पे जा पहुँचे। और दूर से खड़ा होकर उस कसाई को मास तोलते देखने लगे। उसने देखा कि कैसे वह पत्थर हर प्रकार के वजन को बराबर तोल रहा है। ध्यान से देखने पर उसके सरीर के रोएं खड़े हो गए। भीड शटने के बाद वह सादू उस कसाई के दुकान पर गए। कसाई उस सादू को देकर इतना खुशी या पसंद हो गया कि मेरे इस मास के दुकान पर एक सादू आया है। उसने बैठाया और उनका आदर सतकार करने के बाद पूछा कि आप बताईए कि आप मेरे कसाई क दुकान पर क्या आने की आपको ज़ुरत पड़ पड़ी तो साधु ने बोला तुम्हारे इस पत्थर को देखने के लिए मैं तुम्हारी दुकान पर आया यूं कहें कि चमतकारी पत्थर ही मुझे खीच कर तुम्हारी दुकान पर ले आया बातों बातों में ही उन्होंने कस कसाई को बताया कि जिसे पत्थर समझ करो मास तोल रहा है वो वास्तों में शारीगराम जी हैं जो की भगवान का सुरूप होते हैं शारीगराम जी को इस तरह गले कटे मास के बीच में रखना अच्छा नहीं है बड़ा पाप पड़ता है कसाई यह बात सुनकर बहुत ही दु चा सकते हैं और वो कसाई सादू के सामने हाँ जो के खड़ा हो गया और बोला कि आप इस सालिगराम पत्थर को ले जाईए अपने साथ मैं इसका हगदार नहीं हूं मैं तो मास काटने का वैपार करता हूं जो की इसके लिए अच्छा नहीं है कसाई के बहुत बोलने के बा सादू मान गए और उस सालिगराम पत्थर को अपने साथ ले आए और अपने घर में प्रस्तापित करने के बाद बहुत ही पूजा करते थे डेली अराधना करते थे फूल चढ़ाते थे बहुत सेवा सतकार करते थे लेकिन एक बार जब सादू सो रह थे तो अचानक से सालि आए मेरे से मांग लिजिए लेकिन आप मुझे उस कसाई के पास ही छोड़ दीजिए क्योंकि मैं आप जो मांगोंगे मैं देने को तयार हूं लेकिन आप मुझे अगर कसाई के पास छोड़ देंगे तो मैं बहुत खुशी महसूस करूंगा सादू के दिमाग में ख्याल आया सपने में कि आप इतने सेवा करने के बाद भी आप मेरे पास रहने को तयार नहीं है और उस कसाई के पास क्यों जाना चाहते हैं तो उन्होंने बोला कि आप तो मेरी अर्चना करते हो पूजा करते हो लेकिन मैं उस भक्त के सामने बिक जाता हूं जो हर समय मेरा कुंगुना रहता है मेरा गान करता रहता है मेरा कृतन करता रहता है और मेरे में ही लीन कर रहता है सादू को ये बात समझ में आई वो सुवा उटके वो गए और उस कसाई को सालिगराम पत्थर जब देने लगे तो कसाई ने बोला गुरू जी आप मुझे क्यों दे रहे हैं मैं इसके लायक नहीं हूँ तो उन्होंने बोला कि देखो मेरे सपने में कल शालिगराम जी आया थे उन्होंने बोला कि जो भक्त दीन भर मेरे कृतन में मस्त रहता है मंगन रहता है मैं उसका ही रहता हूँ सादू के जाने के बाद उस कसाई को ये समझ में आया कि मैं ये क्या पाप कर रहता जब भगवान में से इतना प्रसंद है तो मुझे मास बेचने की क्या जोरत है और उसने मास बेचने का दुकान बंद कर दिया और भगवान के भक्ती में लिन रहने लगा यह कहानी दोस्तों कैसी लगी आपको आप मेरे को जरूर बताईएगा अपने कमेंट बॉक्स में बेल आइकन नहीं है दबाया अभी तक तो दबाईए और अपने दोस्तों के साथ कहानी शेयर कीजिए मुझे बहुत अच्छा लगेगा धन्यबाद फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नहीं विचार के साथ